उद्धो पाड़ा साथ ठाकरे पक्षु वाना डोंगरी शहर के प्रमुक के रूप में समधान भाव माने को नियुक किया गया। ग्यांचंजी देवोल उप शहर प्रमुक शुभम बुराडे युवसेना शोहर प्रमुक उपस्ति थे। खेड़कर पुर्शोतम साकोर राजुप पाटले महादेव तेलंग जी मनोह जी रहांगाडले पियुश मलेलवार शेनाडे मुकेश रहांगाडले शुरिकान दखले विलास पराय देवचंद काले विनोध सुरेंद्र शेखर गायकवार अनंत शेंडे संजय ठाकरे संधीप नार्वरे गजानन लाड दामोदर भांगे दिलीप उमाले राहुल अवचट आधी गन्मान्य व्यक्ति उपस्तिते और इसमय समधान माने गीता राजेश ओके सुधीरवान खेडे मोहन मते महाराज तेलंग जी रविंज खेड कर राजु पठले सुशील कुवर संधीप नार्वारे जैसे कुछ शिफसेनिकों का प्रवेश हुआ राहुल रामटे की गनेश गीरी किशोर गीरी राजु नान बटकर सभी पदधिकारियों प्रवेश किये प्रवेश करने वालों में मुख्य आकरशन खान भाई गाड़ी वाले रहे एस बार मुख्य सहायक विलास जी पराय और गजेंद्र काकड़े थे इस अफसर पर समधान भाव ने कहा कि उन्होंने वादा किया था कि नगर परिशद में भगवा द्वज दिखाएंगे और वह सफल हुआ इसलिए उन्होंने सभी शिफसेनिकों को संतोश दिया समधान माने को वाना डोंगरी शहर में बड़ी संख्या में शिफसेनिकों का समर्थन प्राप्त था इसलिए प्रकाश लारूरकर और लखन जी ठाकरे ने सभी शिफसेनिकों को कारिक्रम में बुलाया था चुनाओ आयोगे ने तो ED, CBI, आयकर एवाग, यह सारा गवर्रमेंट के जीतेने भी इंत्रना है, यह केंद्र सरकार के घर जवाई है यह देवल अभी जो अभी नियोडनोंग आयक जो आया दो दिन पहले और उसने निलने दिया कि उनका यह मानने पंतवर्दान मोदी जी उनके इंपिये थे, उनको मालूम है कि 16 लोग उनका आमदर्गी का पत जाने वाला है, उनके दो दिन पहले नियोडनोंग आयक के पत पे उसकी नियुक्ति की, और इसी भी तरह से शिवसना कैसी एक चक्रियू में फसना चीए, व राजकारन करके उनने लाया है,